आज हम लोग एक नया पाठ पढ़ेंगे जिसका शीर्षक है tokarimekyahai। इस पाठ के प्रश्न उत्तर को हम लोग समझेंगे। अदिति अपने घर क्यों लौट रही है? तो उत्तर होगा इस प्रश्न का, अदिति की गर्मी की छुट्टियां समाप्त हो रही हैं, इसलिए वह अपने घर लौट रही है। प्रश्न दो है, अदिति ने टोकरी में किन किन फलों का अनुमान लगाया? तो उत्तर होगा, अदिति ने सेब, नारंगी, आम, अमरूद और माल्टा फलों का अनुमान लगाया। अगला प्रश्न है, वास्तव में वह फल कौन सा था? तो उत्तर होगा, वास्तव में वह फल नींबू था। ये प्रश्न हो गए। अब प्रश्न दो में देखेंगे, नीचे लिखी पहेली को बूझिए और पूरा कीजिए। पहेली का उत्तर मूली है। अब प्रश्नों का उत्तर देने में अमन की सहायता कीजिए। अमन, मैंने बाजार से कुछ खरीदा, यह मेरे थैले में है। ये अमन बोला है। अंकिता कह रही है, यह फल होगा या सब्जी? फिर अमन, यह सब्जी है। तो अंकिता कह रही है, यह जमीन के अंदर उगता है या बाहर? तो अमन कह रहा है, यह जमीन के अंदर उगता है। फिर अंकिता, यह सफ़ेद है या रंगीन? तो अमन, यह सफ़ेद है। अंकिता, तब यह मूली है। एक पहेली और। यहाँ आपको प्रश्न बनाने हैं और उनके उत्तर दिए गए हैं। कोष्टक में दिए गए संकेतों का उपयोग कर सुमन को प्रश्न बनाने में मदद कीजिए। विमल, मेरे पास एक जंगली जानवर की तस्वीर है, क्या आप बता सकती हैं तस्वीर किसकी है? तो सुमन, क्या यह जंगल में रहता है? विमल, नहीं, यह घर में रहता है। सुमन, क्या यह मांस खाता है? विमल, नहीं, यह घास खाता है। सुमन, क्या इसके सींग भी हैं? विमल, नहीं, इसके सींग नहीं होते हैं। सुमन, क्या यह तेज दौड़ता है? विमल, हाँ, यह तेज रफ्तार से दौड़ता है। सुमन, क्या यह तांगा भी खींचता है? विमल, हाँ, यह तांगा भी खींचता है। सुमन, तब यह एक घोड़े की तस्वीर है। इसके ऊपर ताल बनाओ और इसके ऊपर नहरें, वो इसके ऊपर नदियां बहती जिनमें उठती लहरें, कोई इसमें बाग लगाता, कोई करता खेती, यह सबको देती है सब कुछ, पर किससे क्या लेती। इस ताल का उत्तर होगा धरती। फिर अगला प्रश्न है, बादल लेकर उड़ती हूँ, नहीं किसी को दिखती हूँ। क्या होगा? हवा। उत्तर होगा हवा। अगला प्रश्न है, अब एक पहेली आप भी लिखिए तो आप लोग अपने मन से लिख लेंगे। फिर अगला है, टोकरी में जो फल है वह कुछ बातों में दूसरे फलों से मिलता या समानता है, जैसे वह पेड़ पर लगता है, समानता है, वह पीला है, वह गोल है, वह खट्टा है। आपके आसपास की तमाम चीज़ों में कुछ बातें समान होती हैं, जबकि कई बातों में अंतर होता है। नीचे की सूची में दी गई चीज़ों में क्या बातें समान हैं और क्या अंतर है लिखना है। अब आपको यहाँ पर चीज़ें दे दी गई हैं, उसकी समानता क्या है दोनों में और अंतर क्या है लिखना है। कुत्ता और भैंस में क्या समानता है? तो रंग में दोनों पालतू हैं। एक तो रंग में समानता है और दूसरा दोनों पालतू हैं। अंतर क्या है? कुत्ता रखवाली के लिए जबकि भैंस दूध देने के लिए पाली जाती है। पेन पेंसिल आकार में दोनों से लिखा जाता है। अब अंतर क्या है? तो पेन से लिखने को मिटाना मुश्किल है, जबकि पेंसिल से लिखा आसानी से मिटाया जा सकता है। तितली और चिड़िया में दोनों उड़ती हैं। तितली आकार में छोटी होती है, जबकि चिड़िया बड़ी होती है। कॉपी किताब में आकृति में कॉपी में लिखते हैं, जबकि किताब में लिखी बातें पढ़ी जाती हैं। मूली गाजर में आकृति में समान है। मूली सफ़ेद होती है, जबकि गाजर नारंगी और लाल रंग की होती है। मेरे दो प्रश्न में पाठ के आधार पर दो सवाल बनाइए जो बना सकते हैं आप। अदिति गर्मी की छुट्टियां मनाने कहाँ गई थी? और दूसरा, अदिति को नानी के घर से लाने कौन गया था? ये दो प्रश्न हो गए। इस प्रकार ये चैप्टर समाप्त हुआ। धन्यवाद।